Hello everyone, welcome back to my channel Sunila's vlog. कैसे हैं आप सब? आई होप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, मज़े में होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे, साथ में अपनों का भी ध्यान रख रहे होंगे। और ये मैं nimona बनाने की तैयारी कर रही हूँ एक्चुअली, और अलग तरीके से बना रही हूँ, तो इसीलिए मैं रेसिपी आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ। मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए थे, उसको कट करके जार में डालूँगी। और एक लहसुन की गांठ है, मतलब कली सम, कली बोल सकते हैं इसको, तो उसको मैं छील के और डाल दूँगी जार में। और इसमें हरी मिर्च भी मैं डालूँगी, चार से पाँच हरी मिर्च डालूँगी और सबका पेस्ट बना लूँगी मैं। और अभी क्योंकि हरी लहसुन मेरे पास थी नहीं, तो इसलिए मैंने सूखी लहसुन डाली है। अगर हरी लहसुन हो, पत्ते वाली जो लहसुन आती है एक्चुअली, तो वो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, बट मेरे पास अभी थी नहीं, तो इस वजह से मैंने सूखी लहसुन यूज़ की है। और आगे आप सो आप लोगों के साथ में चावल के पापड़ की रेसिपी मैं शेयर करने वाली हूँ, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो में बने रहना, क्योंकि इससे पहले वाले वीडियो में आपने देखा पापड़ बना हुआ, तैयार हुआ, लेकिन इस वाले वीडियो में आप देखेंगे कि कैसे हमने बनाया है। तो टोटल रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और यहाँ मैंने कढ़ाई रख दिया था गर्म होने के लिए, उसमें डाल दिया है तेल और थोड़ा सा मैं डालूँगी जीरा और हींग, थोड़ा एक चम्मच, छोटा चम्मच में जीरा डालूँगी इसमें, और फिर मैं थोड़ा सा हींग डाल दूँगी। और उसके बाद में जो पेस्ट मैंने बनाया है वो मैं डाल दूँगी। एक्चुअली मैं बताना भूल गई कि इसमें मैंने टमाटर भी डाला था पेस्ट बनाते समय, तो एक बड़े साइज़ का टमाटर भी मैंने डाला है इसमें, आप देख सकते हो कलर, तो वो मैं बताना भूल गई एक्चुअली। तो उसको मैं भून लूँगी ब्राउन होने तक अच्छे से, और उसके बाद में इसमें मैं आ, मटर को आ, पीस के फिर डालने वाली हूँ। तो यहाँ मैंने धनिया पत्ता ले लिया है बहुत सारा, यानी इसमें धनिया पत्ता का टेस्ट अच्छा आता है निमोने में, तो इसलिए मैंने धनिया पत्ता ले लिया है बहुत सारा। और इसमें मैं डाल दूँगी और फिर मैं डाल दूँगी मटर। मटर में सब सारा मटर नहीं डालूँगी जार में, थोड़ा सा मैं बचा लूँगी, इसको वैसे ही डालूँगी, मतलब अक्खा ही डालूँगी <laughs> nimona में। और पेस्ट मैंने बना लिया है मटर का भी। और यहाँ मैं मसाला चेक कर लेती हूँ, भुन गया है मसाला एक्चुअली, तो जो बचा हुआ मटर है उसको मैं डाल दूँगी कढ़ाई में, और फिर मैं इसमें डाल दूँगी मसाले। अच्छे से भुनने के बाद में, मतलब जो मैंने पेस्ट बनाया था प्याज, टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च का, तो वो अच्छे से भून लिया है, उसका कलर चेंज हो गया है। उसके बाद में मैंने मसाले डाले हैं और मसालों को भी अच्छे से भून लूँगी मैं। मसाले में वही हम धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर, तो ये डालेंगे हम। और उसको भुनने के बाद में फिर मैं डाल रही हूँ यहाँ पे जो मटर का पेस्ट बना के रखा है उसको, और इसको भी भूनेंगे हम अच्छे से जब तक कि ये खिला खिला सा ना हो जाए, क्योंकि भुनने के बाद में ये खिला खिला सा हो जाता है तो पता चलता है कि भुन चुका है। कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है, मतलब हम डालते हैं तो एकदम से हरा रहता है और भून भून के देखिए कौन सा कैसा कलर हो चुका है। तो इस स्टेज तक हमको भुनना होता है।
और आप देखिए कढ़ाई छोड़ने लग गया है मतलब एकदम सूख गया है इसका मॉइस्चर एक्चुअली एकदम सूख गया। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे पानी, जितना भी हमें चाहिए, जिस हिसाब से हमें इसको गाढ़ा पतला रखना उस हिसाब से हम इसमें पानी डाल देंगे। और जार में जो मतलब मुझे लगता है सारी लेडीज़ ऐसा करती हैं, जो मसाले लगे होते हैं जार में, उसको धो के और फिर वापस कढ़ाई में डाल देती हैं, क्योंकि थोड़ा भी वेस्ट हम नहीं करते। तो <laughs> जो भी उसमें जार में लगा हुआ था उसको मैंने धो के और वापस मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। फिर मैंने डाल दिया इसमें नमक स्वाद अनुसार जितना भी हमें चाहिए उस हिसाब से। और फिर इसमें मैंने घर का ही बनाया हुआ भुना जीरा पाउडर डाला है, जिसमें सौंफ भी है थोड़ा सा, तो वो मैंने डाल दिया है। और बहुत ही अच्छा ये मसाला तैयार हुआ है बनके, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सब्ज़ी में डालने से, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इसको ढक के छोड़ दिया है चार से पाँच मिनट के लिए। अच्छे से उबलने के बाद में इसका कलर देखिए कितना बढ़िया है, बन के तैयार हो चुका है एक्चुअली। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। और इसके साथ मैंने बनाया था चावल, और फिर मैंने आटा लगा के रख दिया था, तो रोटी, चावल और nimona. देखिए आटा भी लगा के रख लिया है मैंने, तो खाने के टाइम में बना लूँगी। और यहाँ हम कर रहे हैं, जैसा मैंने पहले आपको बताया कि चावल के पापड़ की रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो जार में हम हरी मिर्च तोड़ के डाल रहे हैं, बहुत सारी हरी मिर्च। मतलब आप समझ लो अगर एक किलो आटा है तो उसमें आप कम से कम 200 ग्राम या 150 ग्राम जैसा हरी मिर्च आपको डालना पड़ेगा, तीखी वाली हरी मिर्च। और उसमें मैंने डाल दिया है जीरा, जैसा कि आप लोगों ने देखा। तो उसमें 50 ग्राम जीरा डलेगा। जैसे एक डेढ़ किलो अगर चावल का आटा है तो उसमें दो डेढ़ सौ दो सौ ग्राम जैसा आपका हरी मिर्च जाएगा और 50 ग्राम जीरा जाएगा। और यहाँ हमने पानी रख दिया था उबलने के लिए। और पानी यहाँ पे इसका रेशियो ऐसा होता है कि अगर चावल का आटा आपका दो तपेली है या कोई भी बर्तन हो, जिस भी जिस भी बर्तन से आप मेज़र करते हो, तो उसका डबल पानी चाहिए, आटे का डबल पानी चाहिए होता है। तो पानी हमने डाल दिया, रख दिया था उबलने के लिए। और उसमें हम हमने इसका पेस्ट बना लिया है, जो मिर्ची और जीरा था तो उसका हमने पेस्ट बना लिया है। और वो हम डाल देंगे उबलते पानी में, खोलते हुए पानी में। एक्चुअली पेस्ट तो ये बारीक बनता नहीं है क्योंकि इसमें जीरा होता है, तो एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनता। और वैसा भी हम पेस्ट तो हमको एकदम बारीक चाहिए नहीं, दरदरा सा ही चाहिए, जो कि पापड़ में दिखता है तो अच्छा लगता है। और यहाँ ना नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार, जितना भी नमक हम खाते हैं उस हिसाब से हम नमक डाल देंगे इसमें। और इसमें डालेंगे हम खाने का जो सोडा आता है एक्चुअली बेकिंग सोडा जो आता है वो डाल देंगे, एक छोटा चम्मच डालेंगे। और उसके बाद में इसमें मैं डाल रही हूँ आटा। आटा देखिए मैं कैसे डाल रही हूँ, इसको चलाते हुए डालना है ताकि गुठलियाँ ना पड़े एक्चुअली। तो इसको डालते रहेंगे और चलाते रहेंगे। तो मैं यहाँ बेलन का इस्तेमाल कर रही हूँ और मैंने ऐसे ही देखा है, काफ़ी लोगों को देखा है बनाते और मम्मी भी मेरी बनाती हैं, तो मैंने ऐसे ही चलाते हुए देखा है सबको, ऐसे ही बेलन से हिलाते हुए देखा है, तो मैं भी ऐसे ही करती हूँ। और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे हम।
कहीं भी कोई गांठ दिखेगी नहीं आपको, अच्छे से इसको मिला देना है बेलन से ही। और इसको मिलाने के बाद में फिर इसको उतार के और मोटे तवे पर हम इसको रख देंगे, डायरेक्ट हेड के कांटेक्ट में नहीं रखेंगे, नहीं तो मतलब डायरेक्ट गैस पे नहीं रखेंगे, नहीं तो नीचे तले से जल जाएगा इस वजह से। तो कोई भी मोटा तवा हो या पतला भी तवा हो तो उस पर धीमी आँच करके इसको हम पक मतलब छोड़ देंगे पकने के लिए, भाप में पकता रहेगा।
हाँ का? स्कूल जा रही हो?
हाँ?
इतना बड़ा बैग लेके स्कूल जा रही हो बेटा?
नहीं पैंटा नहीं ठंडा हुआ था। ये लो।
Thank you.
अरे यार सब खोल दूं क्या एक बार में ताकि सब खत्म हो गैस गैस सब ताकि सबका गैस खत्म हो जाए।
पीना है आपको? आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
अभी तो उन्होंने समझा।
ठंडा ठंडा है। है ना ठंडा ठंडा?
कभी भी ऐसा नहीं किया पूछ लो उनको पता है।
बैग ले लो आप।
और यहाँ देखिए हमने बनाना शुरू कर दिया है, तो इतना आसान तरीका आप लोगों ने नहीं देखा होगा papad banane ka। तो जो हम दूध की थैली लाते हैं, जो दूध के पैकेट लाते हैं, या छाछ का पैकेट भी हो सकता है, जो छाछ का पैकेट आता है या प्लास्टिक कोई भी, तो उसके ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े हम काट लेंगे और उसको आप देखिए मैं कैसे बना रही हूँ तो आपको आइडिया आ जाएगा। बहुत ईजी तरीके से बन जाता है बिना बेले, बेलने का झंझट नहीं होता इसमें। और इवन बनता है, मतलब बेलने में तो कहीं मोटा कहीं पतला हो जाता है, लेकिन ऐसे एकदम बराबर बनता है पापड़। और बेलने में भी प्लास्टिक की ज़रूरत तो पड़ती है, क्योंकि हम डायरेक्ट चकले पे नहीं रख सकते, उसमें भी प्लास्टिक रख के ही बेलते हैं। बट मैं ऐसे ही बनाती हूँ और बहुत आसानी से बन जाता है, बहुत जल्दी भी बन जाता है। तो आप देखिए मैं कैसे बना रही हूँ। और जितना ज़्यादा प्लास्टिक होगा उतना ही हमको बार-बार उठना नहीं पड़ेगा। तो आप देख सकते हो कितने सारे प्लास्टिक हमने इकट्ठे कर रखे हैं। तो फिर साथ में सुखा के आके और फिर उसको दोबारा से यूज़ में ले लेते हैं। और बनते भी गोल हैं, देखिए एकदम से। लास्ट वाले वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि छोटे-छोटे ही हमने बनाए हैं ताकि हम इसको पूरा-पूरा तल सकें, तोड़ना ना पड़े, क्योंकि तोड़ने से ख़राब हो जाते हैं चावल के पापड़, टुकड़े-टुकड़े हो जाते हैं। तो इसलिए उसको छोटा-छोटा ही बनाना सही रहता है कि उसको पूरा-पूरा तला जा सके। और थोड़ा सा तेल लगाना पड़ता है, तेल ना भी लगाएं तो चलेगा क्योंकि प्लास्टिक है, चिपकेगा नहीं इसमें, लेकिन फिर भी थोड़ा सा लगा, लगा लेते हैं आसानी से निकलने के लिए सुखाते समय। देखिए कितने सारे प्लास्टिक हमने इकट्ठे कर रखे हैं। <laughs> यहाँ मतलब सॉफ्ट प्लास्टिक होना चाहिए, एक्चुअली हार्ड नहीं होना चाहिए, तो वो उसमें अच्छा बनता है। हार्ड प्लास्टिक होता है तो उसमें क्या सिलवटें आ जाती है प्लास्टिक में, तो वो सही नहीं रहता, पापड़ ख़राब हो जाता है। और देखिए सुखाने का तरीका मेरा, तो आसानी से सूख भी जाता है ये। बस प्लास्टिक को उल्टा करना होता है जहाँ पे हमको सुखाना है वहाँ पे, और उसको धीरे से निकाल लेना होता है।
देखिए कितनी आसानी तरीके से निकल जा रहा है ये। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा और पसंद आया हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो। और आगे भी आप इंटरेस्टिंग वीडियो आप आएगी मेरी एक्चुअली, अभी मैं लग गई हूँ काम में, थोड़ा सा मैंने बीच में गैप कर दिया था, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि आप सबको अच्छा लगेगा। देखिए एक के ऊपर एक ऐसे ले रख के भी ले जाएंगे ना तो चिपकता नहीं है। देखिए ऐसे इकट्ठा करके और इसको ऐसे ले जाएंगे तो कोई चिप, इसमें चिपकेगा नहीं कुछ भी। और ऐसे बनाने से बहुत ही जल्दी बन जाता है पापड़, मतलब बेलने का झंझट नहीं रहता, तो बहुत ही जल्दी बन जाता है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब अपना बेहद ख्याल रखें। होली आने वाली है तो आप सब तैयारी में लगे होंगे। तो thank you for watching, bye bye.